हेलो गाइस आज मैं आप सभी के लिए एक ट्रिक लेके आया हूँ, एक स्टडी ट्रिक और वो स्टडी ट्रिक होगा solarsystem के ऊपर। और आज हम solarsystem में जितने भी सारे प्लैनेट्स हैं उसका नेम मेमोराइज किस तरह से याद किया जा सकते हैं, तो मैं आज उसका ट्रिक आप सभी को बताने जा रहा हूँ। और तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हमारे solarsystem में एट प्लैनेट्स है, आप सभी को तो पता होगा। पहले नाइन था, लेकिन अब प्लूटो नहीं रहा, मेरा मतलब है प्लूटो प्लेनेट नहीं रहा। तो अभी हमारे solarsystem में एट प्लैनेट्स है, namely Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. तो एट प्लैनेट्स है solarsystem में। मैंने जो अभी नाम बोले हैं उन नामों को जो है मैं एक पैटर्न में, मतलब उसे ऑर्डर में, एक ऑर्डर में रख रख के बोला है। तो उस ऑर्डर के हिसाब से उसका जो डिस्टेंस है वो पता चलता है। मेरा मतलब है सबसे पहले sun के पास मतलब करीब जो है मर्क्यूरी आता है, उसके बाद आता है वेनस, उसके बाद अर्थ, उसके बाद सो ऑन। तो प्लेनेट नेम्स को किस तरह से याद किया जा सकता है उसका मैं ट्रिक आप सभी को अभी बताने जा रहा हूँ। और वो ट्रिक है, ये देखिए, ये नाम मैंने लिखा है Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, मैंने नाम लिखा है। तो ये देखिए, सबसे पहले आप जो नेम है, planet नेम है, उसका जो पहला लेटर, पहला लेटर है, पहला अक्षर है, उसे अलग से आप इसे लीजिए, मतलब अलग से इसे देखिए। तो ये बनता है M V E M J S U N ना। तो इसे आप पीछे से देखिए, नीचे से, मतलब नीचे से शुरू कीजिए, ये एक वर्ड बनता है ना, एक पैटर्न बनता है, एस यू एन sun, एक वर्ड बनता है। तो एस यू एन sun तो मतलब सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, उसका नाम तो sun, sun से पता चल जाता है, याद आ जाता है। उसके बाद फिर से ये दो अक्षर को देखिए, दो, हाँ, दो लेटर्स को देखिए, तो ये भी एक पैटर्न बनता है, बहुत ही आइकॉनिक नेम, नेम का एक पैटर्न बनता है, एम जे। एम जे मतलब होता है माइकल जैक्सन। और ये एम वी ई, तो ये कोई पैटर्न नहीं बनता है, कोई वर्ड नहीं बनता है। तो इसे मैं पीछे से देखिए, नीचे से शुरू करता हूँ, E V M, E V M होने से एक फिर पैटर्न बन जाता है, वो एक वर्ड, वर्ड जैसा, जो, जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, जब हम इलेक्शन में वोटिंग करने के लिए जाते हैं तो उसमें हम जिस मशीन में हम लोग वोट करते हैं उसे ई वी एम कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। तो इसी तरह से आप इसे याद कर सकते हैं। और दूसरा जो है मैं आप सभी को बताने, बताना चाहता हूँ, दूसरा एक इसी पैटर्न में रख करके आप एक और चीज़ याद कर सकते हैं, ये देखिए, इसे जैसे कि इसमें आठ प्लैनेट्स हैं तो इसे आप चार चार करके डिवाइड कीजिए मतलब बीच से जो मैंने पैटर्न ऑर्डर रखा है उसी हिसाब से आप बीच से इसे डिवाइड कीजिए, चार चार करके, एक पार्ट को चार भाग में, एक पार्ट को चार भाग में, दो भाग में इसे डिवाइड कीजिए और बीच में इमेजिनरी लाइन रखिए, बीच में ना एक खुद से इमेजिनरी लाइन रखिए। उसके बाद वो पैटर्न बनता है, उसका जे एस यू एन, इन चार को लाइन में आप देखिए तो एक पैटर्न जो है बनता है। और जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून, तो बिगेस्ट मतलब बिगेस्ट प्लैनेट से होके स्मॉलेस्ट प्लैनेट का जो ऑर्डर है वो बनता है। देखिए सबसे बिगेस्ट प्लैनेट कौन है? जुपिटर, उसके बाद आता है सैटर्न, उसके बाद आता है यूरेनस, उसके बाद आता है नेपच्यून। तो उसी तरह से ये वाला भाग, इसमें आप इमेजिनरी लाइन आता ना, एम ई वी एम, तो मार्स, अर्थ, वेनस, उसके बाद सबसे छोटा प्लेनेट होगा मर्क्यूरी। तो उसी तरह से दो पैटर्न मैंने आप सभी को बताया है। सबसे पहला ट्रिक है नाम याद करने का, प्लैनेट्स नेम याद रखने का, और दूसरा दूसरा तरीका है, दूसरा जो ये है ट्रिक है वो है स्मॉलेस्ट या फिर biggest biggest largest biggest planet से लेकर के स्मॉल स्मॉलेस्ट प्लेनेट को किस तरह से आप याद किया जा सकता है, मतलब पैटर्न में ऑर्डर में किस तरह से आप याद किया जा सकता है, उसका ट्रिक मैंने बताया है। तो दोस्तों आप सभी को मेरा ये ट्रिक कैसा लगा बताइएगा। और मेरा मानना है कि हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क मतलब बहुत ज़रूरी है, और अगर ट्रिक से आप पढ़े तो पढ़ाई भी बहुत आसान हो जाता है और बहुत मज़ेदार होता है। तो तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।